नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमित और आज के इस वीडियो में हम बेंचमार्क टेस्ट करेंगे लनोवो वाइब के फाइव बेंचमार्क स्टार्ट करने से पहले कुछ स्पेक्स देख लेते हैं फोन के क्या हैं पांच इंच के IPS LCD 720P की डिस्पले मिलती है जिसका PPI 294 है Android 5.1.1 लॉलिपॉप के साथ यह आता है और इसका जो कस्टम UI है वो लनोवो वाइब का है Snapdragon 415 का Octa-Core 1.4 GHz का 64-bit का प्रोसेसर मिलता है आपको और जो GPU है वो है Adreno 405 और आप इसकी स्टोरेज को 32GB तक बढ़ा सकते हैं MicroSD card के थूँ इंटर्नल स्टोरेज इसकी 16GB है और 2GB की RAM मिलती है Autofocus के फीचर के साथ 13MP का रेर कैमरा मिलता है With a LED Flash Selfie के लिए 5MP का Front Camera और दोनों ही कैमरा से आप 1080p की वीडियो रिकार्ड कर सकते हैं USB 2.0 का Charging and Data Sinking Port मिलता है आपको और ये OTG को भी सपोर्ट करता है Sensor इसमें कई सारे मिलते हैं जैसे Accelometer, Proximetry Sensor, Light Sensor और Gyroscope Battery इसकी Removable है Lithium 9 की 2750 MS की बैटरी आपको मिलती है इसमें तो चलिए सबसे पहले N2-2 Benchmark से स्टार्ट करते हैं झाले आपको बार्ट करते हैं झाल झाल इसका स्कोर आचुका है और इसका स्कोर है 28,299 जो की काफी अच्छा है इसे प्राइस सेग्मेंट के फोन के लिए और जो उसकी रैंकिंग है वो मेजू M3 नोट के पीछे ही है चलिए Geekbench 3 स्टार्ट करते हैं झाल झाल Geekbench 3 का रिजल्ट आ गया है और रिजल्ट है सिंगल कोर का 503 और मल्टी कोर का 2014 सिंगल कोर का स्कोर ठीक ठाक है लेकिन मल्टी कोर का स्कोर कुछ कम है लेकिन इस प्राइस पॉइंट के साब से ठीक स्कोर है चलिए Quadrant Standard स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसका क्या स्कोर आता है एकॉड्यड का स्कोर है 16125 जो की ठीक ठाक है थांक्यू गाइस इस वीडिएओ को देखने के लिए अगर आपको वीडियो पसंद रहे लाज़ाने था क्यों देखते हैं चाहिए अगिन श्रुम्स अभिशन स्टार्ट को स्कोर के ठीक हिए अगिन श्रुम्स मात्यूशन द तो लाइक बटन दबा दीजिए अगर आपको ये वीडियो जादे ही पसंद आए तो शेर भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए हमारे चैनल को थैंक यू गाइस फो वाचिंग एट और आव नाइस टेए